हेलो डेव, एक बार फिर से आपका स्वागत है next.js के एपिसोड में। आज हम बात करेंगे 404 पेज के बारे में, ठीक है। 404, अ, बेसिकली वैसा पेजेस होता है जब हमें, हमें कुछ नहीं मिलता है तो हम उसे क्या दिखाते हैं कि 404 या 404 जो है हम पेजेस हम जो है शो करते हैं। नॉर्मली यही होता है, यही कॉन्सेप्ट्स होते हैं, अ, 404 पेज के लिए। और अगर हम next.js की बात करें तो next.js जो है वो हमें डिफ़ॉल्ट 404 या 404 जो है वो पेज हमें प्रोवाइड करता है। एज अ बोनस आप समझ सकते हैं। आ, आपने अगर कभी पेजेस अगर आ, आपने जितने भी राउटर्स बनाए हैं, कुछ भी बनाया है, लेकिन अगर आप 404 नहीं बनाते हैं तो next.js खुद ही आपको 404 का पेज जो है वो प्रोवाइड करता है। जैसे कि यहाँ पर एक, आ, मैं, मैं एक डमी वेबसाइट्स में बना रहा हूँ जिस पे मैं, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये अबाउट अस पे जो है हमारा पेज यहाँ पर लोड हो रहा है, ठीक है। और, अ, मैंने यहाँ पर पेजेस जो काफ़ी सारे हम बना रखे हैं, लेकिन अभी अबाउट अस जो है यहाँ पे लोड हो रहा है। लेकिन अबाउट अस के अलावा अगर मैं कोई रैंडम पेज यहाँ पे लोड करता हूँ, जैसे कि अगर मैं बात करूँ अब, अ, साइट मैप, ठीक है, साइट मैप मैंने बनाया नहीं है, साइट मैप अगर मैं साइट मैप मैंने बनाया नहीं है, अगर साइट मैप यहाँ पे ओपन करता हूँ तो आप देख रहे हैं कि, अ, ऐसा नहीं है कि ये आपको कुछ रैंडम चीज़ें दिखा देता है, ये आपको दिखाता है four not four, this page could not be available, ठीक है। यहाँ पे ये हमें ये बता रहा है कि ये जो पेज है ये एग्जिस्ट नहीं कर रहा है और, अ, हमारा जो राउटर है वो वर्क कर रहा है, बट ये पेज जो है हमने बनाया भी नहीं है। अगर मैं आपको, अ, कोड में दिखाऊं तो आप यहाँ पे पेजेस में देख सकते हैं। बेसिकली स्ट्रक्चर क्या होता है, पेज ही होता है, पेज में ही हम चीज़ें डालते हैं। तो अगर आप यहाँ पे पेज में देखें तो यहाँ पर पेजेस में मैंने 404 का जो पेज है वो नहीं बना रखा है, फिर भी यहाँ पर 404 का जो है पेज यहाँ पर हमें मिल रहा है। तो ये जो है डिफ़ॉल्ट next.js हमें प्रोवाइड करता है। अगर इसको देखना चाहें तो हम यहाँ पे देख सकते हैं बेसिकली, डॉट next के अंदर यहाँ पर सर्वर, सर्वर्स के अंदर जो हमारा पेजेस होता है, पेजेस के अंदर जो होता है हमें यहाँ पर, अ, 404 मिलता है। एक्चुअली यहाँ पे नहीं दिख रहा है, इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि अभी मैंने इसको प्रोडक्शन बिल्ड नहीं किया है, ठीक है। आप प्रोडक्शन बिल्ड एक बार करके देख लेते हैं कि हमें फाइल कैसे, आ, जो 404 है जो वो हमें कैसे मिलेगा। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, किससे हमें आ, बिल्ड करना पड़ेगा। तो मैं सर्वर को, आ, रोकता हूँ और, आ, रोक के उसके बाद से N P M run build, build करते हैं, ठीक है। तो जैसे हम N P M run build करते हैं, हमें यहाँ पर ये क्या करता है कि, आ, जो हमें पैकेज डिप्लॉय करना होता है, बेसिकली जो सर्वर पर डिप्लॉय करना होता है, उसके लिए पूरा का पूरा जो है हमें बंडल्स जो है वो हमें क्रिएट करके यहाँ पर ये देता है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि अभी ये, आ, यहाँ पर ऑप्टिमाइज़ कर रहा है, बेसिकली पूरा का पूरा जो है वो बंडल यहाँ पे क्रिएट कर रहा है। और क्रिएट करने के बाद से, आ, हमारा जो है ये पर्टिकुलर जो सेक्शन एक्चुअली ये जो next, डॉट next डायरेक्टरी है, आ, ये जो हमारा अपडेट हो गया है। अपडेट होने के बाद से अगर हम यहाँ पे, आ, सर्विस के अंदर अंदर पेजेस में जाते हैं तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पर 404 जो है यहाँ पे पेजेस जो है वो बन चुका है, ठीक है। ये पेज जो है हमारा यहाँ पे बन चुका है। इसके ऊपर क्लिक करके मैं आपको दिखाऊं तो ये जो हमारा पेज जो है यहाँ पे बना हुआ है। और, वहाँ पर जो लिखा हुआ आ रहा था this page could not be found, वो भी चीज़ यहाँ पे लिखी हुई आ रही है। इट्स मीन जो है ये डिफ़ॉल्ट हमें 404 देता है। मगर इन केस की अगर आप अपना 404 पेज अगर आप बना रहे हैं, आपको खुद का अगर अपना पेज अगर बनाना है 404 के लिए, तो वो आप कैसे डिफाइन करेंगे? तो इसके लिए कुछ स्पेसिफिक ऐसा रूल नहीं है, आप अपना पेज जो है वो बना सकते हैं। उसके लिए आपको सेम वही काम करना होता है। आप यहाँ पे next जो आपका पेजेस के नाम से डायरेक्टरी होता है, इस डायरेक्टरी के अंदर आप एक फ़ाइल बनाएंगे और फाइल का जो नाम होगा सेम वही होगा 404, ठीक है, four O four, four O four dot J S. और अगेन यहाँ पर आप सेम वैसे ही जैसे कि आप react के कंपोनेंट्स बनाते हैं, सेम चीज़ें उसी के तरीके से यहाँ पे इसको यूज़ करेंगे। तो मैं इसको बनाता हूँ कॉन्स्ट, हमारा जो होगा, आ, इसको मैं बोलता हूँ नॉट फाउंड, ठीक है, नॉट नॉट फाउंड, ठीक है। और यहाँ पर हम इसको एरो फंक्शन बना लेते हैं और इसको एक्सपोर्ट कर देते हैं, एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट नॉट फाउंड, ठीक है। और यहाँ पे हम करते हैं रिटर्न, रिटर्न करते हैं डिव, डिव में यहाँ पे लिख देते हैं कि this page is not available, ठीक है। ये हमने यहाँ पर पेज बना दिया। अब हम अपना सर्वर अप करते हैं। तो next जो हमारा N P M run dev, कभी भी आप इस कमांड को भूल जाए, मैं हर बार ये बताता हूँ, मतलब मैं भी कई बार कमांड्स भूल जाता हूँ, या आप खुद से अपना कन्फिगर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तब कभी भी आप अगर कमांड भूल जाएँ तो आपको ये जो कमांड्स होता है यहाँ पे पैकेज में यहाँ पे आपको मिलता है डेव, बिल्ड, स्टार्ट और लिंट, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमारा कमांड जो है पड़ा हुआ है, इसी कमांड को हम मोस्टली यूज़ करते हैं। और जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि अब मेरा सर्वर अप हो गया और मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे कि अब जो पहले 404 यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा था कि दिस पेज नॉट अवेलेबल, वो चीज़ जो है अब यहाँ पर मिलने लगा है। तो अब ये हमारा custom 404 पेज हो चुका है और इस custom four not four page को आप अपने हिसाब से कुछ भी डिज़ाइन कर सकते हैं। आजकल फोर नॉट फोर वाला भी पेजेस जो है काफ़ी लोग इंटरेस्टिंग डिज़ाइन करके उसको प्रोवाइड करते हैं, तो आप इसको अलग से अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, अपने हिसाब से इसको डिज़ाइन कर सकते हैं और डिज़ाइन करके आप इसको प्रेजेंट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि 404 का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हुआ होगा। 404 जो है काफ़ी मतलब इजी वे है, आप इसको बना सकते हैं और ऑब्वियसली आपके वेबसाइट्स पे होना चाहिए, अदरवाइज़ जो है वो ब्रेक हुआ यूआरएल जो है ना वो और या पेजेस जो होते हैं वो अच्छा नहीं लगता है। तो उम्मीद करता हूँ कि जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जानकारी को और लोगों को भी दे जिससे लोगों को इससे समझने में चीज़ों को मदद मिले। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।